भारत चौंसर्ट करोर देवी देवताओं की भूमी है जो अपने प्राचीन और प्रशीद मंदिरों के लिए बिश्वभी क्यात है। तो नमस्कार दोस्तों मैं ब्रश्टच आज आपके लिए भारत की कुछ ऐसे ही मंदिरों के बारे में लेकर आया हूँ जिसका रहस्य जानने के बाद आपको उस पर विश्वास ही नहीं होगा। जिसे हिंदूों के चार धामों में से एक माना जाता है। हमेशा हवा के बिपरी दिसा में ही लेराता है। आम तोर पर हर दीन के समय हवा समुंद्र से धर्ती की तरफ चलती है। और साम को धर्ती से समुंद्र कियो। पर आपको जानकर हरानी होगी कि यहां की प्रक्रिया बिलकुल उल्टी है। पर ऐसा क्यों यह आज तक का सबसे बड़ा रहस्य है। जिसे साइंटिस्ट भी नहीं सुल जा पाए। नमबर टू वीरभद्र मंदिर आंधर प्रदेश आंधर प्रदेश में इस धित वीरभद्र मंदिर भारत के सबसे रहस्य में मंदिरों में से एक है। सुलामिस सताबदी के आज पास निर्मित इस मंदिर में 70 वी साल अस्तम्भों का घर है जो विजय नगर सहली को दरसाता है इस मंदिर की रहस्य में बात यह है कि यहां कि 70 अस्तम्भों में से एक अस्तम्भ मंदिर की छट से लटका हुआ है जो कि जमिन से बिल्कुल भी अस्पर्श नहीं करता जिसे हैंगिंग पिलर के नाम से चाना जाता है जहां अक्सर परियाटक अस्तम्भ के नीचे से पतला, कपड़ा या रुमाल निकालते हुए देखे जाते हैं कि अपने आप में ही एक रहस्य है पर ऐसा होता कि है यह आज तक एक रहस्य ही है नमबर 3 करणी माता मंदिर राजस्थान के रीगल भूमी के देश मोक टाउन में इस्तीत करणी माता का मंदिर भी एक रहस्य में मंदिर और जो इसे सबसे ज़्यादा रहस्य में बनाता है वो है यहाँ के चुहे आपको बता दे कि इस मंदिर में 20,000 से अधिक चुहे मौजूल हैं जिनके जूथन को ही प्रशाद रूपी भक्तों को बाटा जाता है और आपको बता दे कि अगर यहाँ पर किसी एक चुहे की मौजूल हो जाती है तो उसकी जगा पर एक सोने की चुहे की मूर्ति की अस्थापना की जाती है पर इस मंदिर में इतने चुहे आये कहां से यह आज तक का सबसे बड़ा रहस्य है उडिसा के पूरी जीले में इस्थित कुनार की सूर्य मंदिर का रहस्य सबसे बड़े रहस्यों में से एक है जो कि चंद्रभागा नदी के किनारे इस्थित है पुरानों के अनुसा स्री कृष्ण के पूत्र शांब को श्राप से कोड़ रोग हो गया था और इस राप से बचने के लिए रिसी कटक में स्री कृष्ण पूत्र शांब को शूर्य भगवान का पूजन करने को बोला उस वक्त सामने भगवान शूर्य की कड़ी तपस्या की और भगवान शूर्य को प्रशन्य करने और नीशे किया वह एक शूर्य मंदिर बनवाई और उसके बाद हुए वही चंद्रभागा नदी में अस्नान करने चले गया जहां पे अस्नान करते समय उनको विश्व कर्मा की बनाई हुए एक शूर्य भगवान की प्रतिमा मिले जिन्होंने वहां अस्थापित कर एक मंदिर बनवाया जिसे आज हम कुनार्क शूर्य मंदिर के नाम से जानते हैं पर समय समय पर कई महराजाओं ने इसका पुनन निर्मान भी करवाया थी कहा जाता है कि इस मंदिर में पहले दो मंडप और एक गर्वगिरी था पर किसी कारणवस दो मंडप ढय गया पर अब इस मंदिर का गर्वगिरी पूरी तरह से रेत और पत्थर से भड़ा परा है जो कि अंग्रेजों ने इसे ढ़ाने से बचने के लिए किया था इस मंदिर का सबसे बड़ा रहस यह है कि यहां पर रात को अकसर नर्तक्यों की नाचने की आवाजे सुनाई देती है और लोग इसके बारे में बोलते हैं कि ये आवाजे राजा की सभा में नाचने वाली नर्तक्यों की हैं जो कि अपने आप में ही एक रहस्य है गुजरात में इस्तित अस्तमभेश्वर महादेव मंदिर भारत में अविस्वस्थनिये और रहस्मई मंदिरों में से एक है यह मंदिर रोजाना दिन में दो बार के लिए पूरी तरह से गायब हो जाती है और इस मंदिर का कुछ हिस्सा ही दिखाई देता है गुजरात में अरब सागर और कैमबे खाडी के तट पर इस्तित इस मंदिर में ऐसा जवर एवं भाटा आने के कारण होता है और लोगों का मानना ये होता है कि खुद समुंद्र देवता दिन में दो बार सिउजी को जला भी से करने आते हैं माना जाता है कि ये मंदिर संकर पूत्र कार्तिके ने बनवाई तो इन मंदिरों के बारे में जानकर आपको कैसा लगा कॉमेंट में हमें जरूर बताईएगा तब तक के लिए जैहनुद्र